इस video का टॉपिक होने वाला है friend RCCB milli ampere rating कैसे सिलेक्ट करें। तो इसको ELCB भी बोलते हैं फ्रेंड और RCCB बोलते हैं, ये दो दोनों नाम से इसको जाना जाता है फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, हम यहाँ पर हमारा जो है ये एक दो तीन तीन है, एक है थर्टी मिली ampere, एक है हंड्रेड मिली ampere, एक है थ्री हंड्रेड मिली ampere. ये तीन तरीके का आता है फ्रेंड। तो इसको यूज कहाँ कहाँ पे करते हैं ये भी आप सबसे पहले देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे लिखा हुआ है फोर्टी ampere और यहाँ पे लिखा हुआ है फोर्टी ampere, यहाँ पर भी लिखा है फोर्टी ampere. मतलब इस पे लोड जो हम देंगे फ्रेंड वो तीनों में बराबर लोड दे सकते हैं, लेकिन इसमें मिली ampere जो होता है फ्रेंड, ये मिली ampere क्या होता है और इसका में थर्टी मिली है, इसमें हंड्रेड मिली है और इसमें थ्री हंड्रेड मिली है। तो इसका मतलब क्या है और कहाँ पर इन तीनों को यूज किया जाता है, ये interview में भी आपसे पूछ सकता है, तो इसलिए आपको मालूम होना चाहिए फ्रेंड। थर्टी मिली ampere का है फ्रेंड, इसको हम कहाँ पर यूज करेंगे वो आपको बता दें फ्रेंड। ये हम अपने हाउस में यूज कर सकते हैं फ्रेंड। ये हाउस के लिए थर्टी मिली ampere का होता है फ्रेंड। जैसे हाउस में क्यों इसको लगाते हैं उसका रीजन है फ्रेंड, जब प्रेस, वॉशिंग मशीन, फ्रिज ये सब जो होता है ह्यूमन के बॉडी से हमेशा टच में रहता है फ्रेंड। अगर हमारा कोई सा भी वायर फ्रेंड, अगर हमारा कोई सा भी एक वायर इसमें से जा रहा, अगर बीच में थोड़ा सा भी कट होके अगर आपके हाथ में टच होता है या वाल में टच होता है तो ये बहुत जल्दी ट्रिप कर जाता है फ्रेंड। इसके लिए इसको हम थर्टी मिली ampere का अपने हाउस में लगाते हैं। ये हाउस में लगाने के लिए बहुत वेस्ट है फ्रेंड, आप इसको हाउस में इस यूज कर सकते हैं फ्रेंड। और इसके बाद आता है फ्रेंड फोर्टी ampere लोड। जैसे आप MCB को सिलेक्ट करते हैं फ्रेंड, जैसे आप MCB, MCB को सिलेक्ट करते हैं फ्रेंड, लोड के हिसाब से लगाते हैं, वैसे हम ELCB को भी लोड के हिसाब से लगा सकते हैं। जैसे अगर आप इस, इसका 40 ampere लोड है फ्रेंड, तो इस पर आप 40 ampere ही लोड दे सकते हैं, इससे ओवर नहीं दे सकते हैं। इसी तरह से जैसे MCB को सिलेक्ट करते हैं वैसे ELCB को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ELCB का मतलब होता है friend earth leakage circuit breaker, मतलब थोड़ा भी leakage होता है तो ये ट्रिप कर जाता है। तो ये 30 मिली ampere का आप अपने घरों में लगा सकते हैं फ्रेंड। और ये देख सकते हैं फ्रेंड थर्टी मिली ampere इसलिए लगाते हैं घरों में फ्रेंड, ह्यूमन के बॉडी से हमेशा टच में लोड रहता है और कोई भी वायर अगर थोड़ा भी टच होता है फ्रेंड तो ये तुरंत ट्रिप कर जाएगा। तो इसके लिए हम थर्टी मिली ampere का घरों में लगाते हैं। इसके बाद आता है friend hundred milli ampere load, इस पे सेम दे सकते हैं, ये भी फोर्टी ampere का है friend. Hundred milli ampere, hundred milli ampere क्या होता है फ्रेंड, ये देख सकते हैं hundred milli ampere. Hundred milli ampere ये होता है फ्रेंड, ये थोड़ा सा leakage को झेल लेता है, ये एकदम तुरंत में टिप नहीं करता है, क्योंकि इसको लगाते हैं कॉल सेंटर, डाटा सेंटर और ये सब जगह पे लगाया जाता है। क्योंकि फ्रेंड हमारा ये सब जो जगह होता है ये सब में कंप्यूटर, लैपटॉप ये सब यूज होता है ज़्यादा फ्रेंड, एक दो नहीं होता। घर पे तो हम एक दो यूज कर सकते हैं थर्टी मिली ampere में, दो गिनती के लिए एक या दो यूज होता है फ्रेंड। लेकिन कॉल सेंटर, डाटा सेंटर ये सब जो होता है फ्रेंड, इसमें बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, तो वहाँ पे थोड़ा leakage करंट होता है। इसके लिए हंड्रेड मिली ampere आपको वहाँ पे देखने के लिए। और ये जो देख सकते हैं ये भी हमारा 40 ampere का है फ्रेंड, इस पे भी लोड सेम दे सकते हैं। लेकिन इंडस्ट्रियल एरिया जो होता है फ्रेंड, वहाँ पे बड़े-बड़े मशीन लगे होते हैं, जैसे हमारा वेल्डिंग मशीन हो गया, कटिंग मशीन हो गया, ये सब जो मशीन हम यूज करते हैं फ्रेंड, वहाँ पे इसके लिए हम 300 मिली ampere का इसको हम वहीं पे लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से अगर फिर भी अगर कुछ सवाल रह गया हो मन में फ्रेंड तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको video पसंद आए फ्रेंड तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Okay, thank you friend.